सो गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ATI Pro के 2000 वाट के स्पीकर के बारे में, जो कि है 18 इंच का स्पीकर। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ इस स्पीकर का अप्रोक्स प्राइस की यहाँ पर लगभग प्राइस आपको कितना पड़ सकता है मार्केट में। और यहाँ पर मैं आपको बता लूँ क्या क्या आपको स्पेसिफिकेशन मिल जाता है स्पीकर में और कैसा स्पीकर है, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो ये मैं आपको सजेशन देने वाला हूँ। एंड साथ ही साथ यहाँ पर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर आपको बताऊंगा कि आपको एम्पलीफायर कौन सा लेना चाहिए अगर आप स्पीकर लेते हो तो, दो स्पीकर और चार स्पीकर के लिए। पहले आप यहाँ पर कमेंट देख सकते हो, जय भाई का यहाँ पर कमेंट है, सर एन लैब का X seven X eight amplifier का रिव्यू करो एंड ATI 2000 सब ऊपर अठारह इंच का प्लीज़। तो यहाँ पर X seven जो एन लैब का एम्पलीफायर है, X seven का वीडियो आ चुका है, मतलब बन चुका है पहले ही। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल में आप जाके चेकआउट कर सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम एक कमेंट ले लेते हैं जो कि स्पीकर के ऊपर, जो कि ATI 2000 इसका मॉडल नंबर है। और यहाँ पर हम बात करते हैं इसके पावर के ऊपर स्पीकर में, तो यहाँ पर इसका पावर जो है वो मिल जाता है आपको 2000 वाट और इम्पिडेंस आपको मिलता है एट ओम्स। और यहाँ पर फ्रेम जो है इसका एल्युमिनियम का है। वॉइस कॉइल के बारे में बात करते हो तो यहाँ पर पाँच इंची का वॉइस कॉइल यूज़ किया गया है जो कि इन और आउट में आपको मिल जाता है। नेट वेट के बारे में बात करते हैं तो सत्रह किलो का स्पीकर है और इसका मैग्नेट आप देख सकते हो चार पीस कट मैग्नेट में है, मतलब कि चार पीस में यहाँ पर डिवाइड है। और यहाँ पर हम बात करते हैं फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में, तो यहाँ पर 35 हर्ट्ज से लेकर के 1500 हर्ट्ज का यहाँ पर फ्रीक्वेंसी आपको मिल जाता है इस स्पीकर में। अब बात कर लेते हैं स्पीकर का जो आपका लोड कैलकुलेशन आपको कैसे करना है। साथ ही साथ यहाँ पर हम बात करेंगे स्पीकर कैसा है। तो पहले हम बात कर लेते हैं स्पीकर कैसा है। तो यहाँ पर स्पीकर मैं आपको बता दूँ मीडियम रेंज स्पीकर है, ज़्यादा हाई फाई क्वालिटी हम नहीं कह सकते, लेकिन आप अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। और इसका जो मतलब एक कमजोरी है या फिर हम कह सकते हो कुछ कंपनी वालों थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया है इस स्पीकर में। यहाँ पर जो इसका फ्रेम है एल्यूमिनियम का है, सही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसका जो फ्रेम है थोड़ा सा पतला दे दिया गया है या फिर हम कह सकते हैं कमज़ोर दे दिया गया है। कस्टमर वालों की तरफ से यहाँ पर जो कमेंट आ रहा है, मतलब कि बहुत सारे यूट्यूबर में भी आपको मिल जाएगा कमेंट। तो यहाँ पर इसका जो फ्रेम जो है ये टूट जाता है, मतलब जो लेते हैं वो उनका कहना है कि इसका जो फ्रेम है वो टूट जाता है। अब पता नहीं कैसे टूट जाता है, कैसे बजाते हैं, कैसे क्या करते हैं, लेकिन जो कस्टमर का जो रिप्लाई आता है या फिर जो भी कमेंट आता है आप यहाँ पर देख सकते हो कि मतलब कि यहाँ पर जो इसका फ्रेम है वो टूट जाता है। अब कैसे टूटता है वो मेरे को पता नहीं है। तो यहाँ पर इसका थोड़ा सा कमजोरी ये है, तो अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। और इसका प्राइस मैं आपको बता दूंगा वीडियो के लास्ट में। और स्पीकर के बारे में बात करते हैं तो कैसा रिस्पॉन्स हमें मिल जाएगा। मैं जैसे कि ATI Pro का स्पीकर है, 2000 वाट का स्पीकर है, जो कि 5 इंच में वॉइस कॉइल यूज़ किया गया है। तो यहाँ पर हम मान सकते हैं स्पीकर का जो वाटेज निकल के आएगा वो आएगा मिनिमम 1500 वाट से लेकर के 1700 वाट के आसपास आपको जो है पावर आउटपुट आपको मिल जाएगा। उतना से ज़्यादा आप उम्मीद मत रखिएगा।
तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं पहले लोड कैलकुलेशन के ऊपर। सो यहाँ पर अगर आप दो बेस यूज़ करते हो तो यहाँ पर एम टी एम टी का जो सोलह जीरो एक मॉडल आता है छः हज़ार वाट का एम्पलीफायर, वो आप यहाँ पर एम्पलीफायर यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा रहेगा। और अगर हम चार स्पीकर के बारे में बात करते हो तो यहाँ पर अगर आप चार स्पीकर यूज़ करते हो, दो बेस एक चैनल में, दो बेस दूसरे चैनल में, तो यहाँ पर ज़ेफर का जेड एट यूज़ कर सकते हो या फिर जेड सेवन भी यूज़ कर सकते हो, दोनों में चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर स्पीकर का लगभग प्राइस कितना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आप स्पीकर लेते हो तो इसका प्राइस लगभग पंद्रह से सोलह हज़ार अराउंड आप मान के चलिए, मार्केट में हो सकता है एक हज़ार दो हज़ार के आसपास कम ज़्यादा हो सकता है। ये मैं आपको एक अनुमान प्राइस बता रहा हूँ, एक अराउंड लगभग अप्रॉक्स प्राइस पंद्रह सोलह हज़ार के आसपास स्पीकर का प्राइस है। प्राइस आप पता कर सकते हैं मार्केट में, हो सकता है आपके मार्केट में अलग प्राइस हो सकता है एक दो हज़ार के आसपास ऊपर नीचे। तो यहाँ पर जो आपको मैंने बताया ATI Pro ATI 2000 इसका मॉडल नंबर है। इसके बारे में सारा चीज़ मैंने आपको बताने की कोशिश करी इसी वीडियो में, छोटे से वीडियो में। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट में बताइएगा। इस स्पीकर के बारे में कोई ओपिनियन या फिर कोई सुझाव, स्पीकर कैसा है अगर आपके पास है तो आप प्राइस ज़रूर शेयर करिएगा कि आपके मार्केट में लगभग इसका प्राइस कितना पड़ जाता है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।